हेलो एवरीवन, आज हम Sabudana Vada बनाएंगे, जिसे नवरात्रि या किसी अन्य व्रत में भी बना के खा सकते हैं। आपके हिंदू उपवास के दिनों जैसे एकादशी, नवरात्रि, महाशिवरात्रि या चतुर्थी के लिए एक स्वादिष्ट स्नैक है। यह स्वादिष्ट बड़ा खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगता है, जिसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए आइए देखें। साबूदाना आधा कप, उबले आलू तीन, मूंगफली आधा कप, घी डेढ़ चम्मच, सेंधा नमक एक छोटी चम्मच या स्वाद अनुसार, काली मिर्च दरदरी कुटी हुई एक चौथाई छोटी चम्मच, हरी मिर्च कटी हुई दो, हरा धनिया कटा हुआ दो टेबलस्पून। चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। Sabudana Vada बनाने के लिए सबसे पहले साबूदाना को साफ कर उन्हें धो लें और दो या तीन घंटे के लिए पानी में भिगोकर रख दें। यहाँ मैंने आधा कप साबूदाने में एक कप पानी डालकर भीगने के लिए रख दिया था। दो घंटे बाद साबूदाने ने सारा पानी सोख लिया है और ये फूल कर कितने बड़े हो गए हैं। और देखिए, इसे हम दबाकर देखें तो साबूदाना पूरी तरह से मैश हो रहा है। अब एक जार लें, उसमें मूंगफली डालकर उसका पाउडर बना लें। अब उबले हुए आलू भी छील लें। एक मिक्सिंग बाउल में चम्मच या हाथों की सहायता से मैश कर लें। अब इन मैश किए हुए आलू को भीगे हुए साबूदाना में मिला लें और साथ ही मूंगफली पाउडर भी डाल दें। अब आलू साबूदाना के मिश्रण में सेंधा नमक, काली मिर्च, हरी मिर्च, हरा धनिया स्टफिंग में डालें और सभी को अच्छी तरह मिला लें। आप चाहें तो हाथों की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लें।
अब सारी चीज़ों को मिलाकर हम इसका डो बना लेंगे। अब हम डो से बड़ा बना लेंगे तो हाथ पर थोड़ा सा घी लगाकर हम बड़े बना लें। थोड़ा सा डो निकालेंगे, हम इसे गोल करेंगे और चपटा कर लेंगे। बड़े आप अपनी पसंद के अनुसार थोड़े से बड़े या छोटे बना सकते हैं। ठीक इसी तरह से सारी स्टफिंग से Sabudana Vada बनाकर तैयार कर लें। ये देखिए, हमने इस डो से सारे साबूदाना बड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब इन्हें हम तवे या पैन में सेकेंगे। सेकने के लिए हम तवा गरम कर लेंगे। तवे में हम एक चम्मच घी डाल देंगे। घी मेल्ट हो गया है, बड़े सेकने के लिए लगा देते हैं। गैस लो मीडियम रखेंगे और बड़ों के चारों तरफ सारे किनारों में थोड़ा-थोड़ा घी डाल दें। तीन से चार मिनट के बाद बड़ों को पलट कर देखते हैं। ये नीचे की साइड से हल्के ब्राउन हो गए हैं। अब इन्हें ढककर दूसरी ओर भी पूरे पाँच मिनट तक सिकने देते हैं। पाँच मिनट बाद इन्हें पलटकर चेक कर लेते हैं। अब हम इन्हें ढककर नहीं सेकेंगे, ऐसे ही खुले ही सेकेंगे। हर दो तीन मिनट में अलट पलट करते रहेंगे और इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लें। बड़े दोनों ओर से अच्छे गोल्डन ब्राउन सेक कर तैयार हैं। अब इसे एक प्लेट में निकाल लें। इसी तरह से बाकी बड़े भी सेलो फ्राई कर लें।
Sabudana vada सर्व करने के लिए तैयार है। इसे दही या हरे धनिए की चटनी के साथ गर्मा-गर्म सर्व करें। ये देखिए हमारे Sabudana Vada बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी बने हैं। और ऐसे ही खाने के लिए बना रहे हैं तो आप अपनी किसी भी मनपसंद चटनी या सॉस या चाय के साथ में सर्व कर सकते हैं। हम इन्हें व्रत के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा मसाले का यूज हमने नहीं किया है। अगर हम इन्हें व्रत के लिए नहीं बना रहे और ऐसे ही खाने के लिए बना रहे हैं तो अपनी पसंद के अनुसार बहुत सारे मसाले डाले जा सकते हैं, जैसे धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, चाट मसाला, जो भी आप चाहें इसमें डाल सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching. मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मेरे इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पेज को भी फॉलो करें।